नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज कक्षा आठ का पाठ Siddharth ka Grah Tyag पढ़ने जा रहे हैं हम। बच्चों, आप सबको ये पता होना चाहिए कि बौद्ध धर्म के प्रवर्तक कौन थे, यानी कि महात्मा बुद्ध थे। आप सबको पता होना चाहिए महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था। जी हाँ, Siddharth था। और ये कपिल वस्तु के राजा शुद्धोदन के पुत्र थे। राजा शुद्धोदन Siddharth गौतम के पिता थे, जिन्हें बाद में गौतम बुद्ध के नाम से जाना गया। वो दक्षिण नेपाल में रहने वाले शाक्य लोगों के नेता थे। शाक्य वंश योद्धा वहां पर एक पत्नी रखने की प्रथा थी, लेकिन जब शुद्धोदन ने अपने पिता के विरुद्ध एक लड़ाई जीती तो उसने दो राजकुमारियों माया देवी और प्रजापति से विवाह करने की आज्ञा मांगी और उनकी शादी हुई भी। इनकी माता का नाम महामाया था और इन्हीं की सगी बहन थी प्रजापति गौतमी, जिन्होंने गौतम बुद्ध का पालन पोषण किया था, क्योंकि माता का देहांत इनके जन्म के सातवें दिन ही हो गया था। तो बाद में इनको पाला और पोसा गया इनकी मासी प्रजापति गौतमी के द्वारा। हम इस पाठ में आपको बताएंगे बुद्ध का जन्म कब हुआ। जी हाँ, गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व वैशाख पूर्णिमा के दिन कपिल वस्तु राज्य के लुम्बिनी गांव में हुआ। ईसा पूर्व मतलब पाँच सौ तिरसठ ईस्वी से भी पहले कब हुआ कुछ भी विदित नहीं है, कुछ भी नहीं पता, कुछ क्लैरिटी नहीं है। और इनके पिता के बारे में मैंने आपको बता दिया, कपिल वस्तु के राजा थे, शाक्य कुल के क्षत्रिय थे। माता का नाम भी बता दिया, महामाया था। और इनका पालन पोषण इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया। तो इस पाठ में मुख्य पात्र हैं Siddharth, शुद्धोदन, महामाया, यशोधरा, छंदक। छंदक इनका सेवक था। जो छंदक था वो इनके घोड़ों की देखभाल करता था, यानी कि एक तरह से कहा जाए अश्वरक्षक। और Siddharth ने इसी छंदक को नींद से जगाया था, क्योंकि यही वो छंदक था जिन्होंने राजा Siddharth की मदद की थी, किसमें, गृहस्थ जीवन त्याग कर मोक्ष की प्राप्ति के लिए। क्योंकि इन्हें वन जाना था और वन जाने के लिए घोड़े पे जाना पड़ता, घोड़े पे जाने के लिए छंदक की जरूरत थी। और Siddharth को सिर्फ छंदक पे ही पूरा विश्वास था कि वो उनसे बिना कुछ सवाल किए, बिना क्वेश्चनिंग किए उनकी आज्ञा का चुपचाप पालन करेगा। और छंदक ने भी निस्वार्थ भाव से Siddharth की आज्ञा का पालन किया। इनके घोड़े का नाम क्या था? कंथक। इस पाठ में तो इसकी चर्चा नहीं है, लेकिन मैं आपको स्टोरी बता रही हूँ। छंदक इनका सेवक था और इनके घोड़े का नाम था कंथक, और घोड़ा एकदम सफेद था इनका।
चलिए, महात्मा बुद्ध का संक्षिप्त परिचय जान लिया है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक हैं, महान समाज सुधारक थे, वास्तविक नाम Siddharth था, गौतम के नाम से पुकारा जाता था। आगे चलकर ये बुद्ध के नाम से पूरी दुनिया में प्रतिष्ठित हुए थे। तो पाठ शुरू करते हैं। पाठ में दृश्य दिए गए हैं चार। तो पहला दृश्य हम पढ़ने जा रहे हैं। पहले दृश्य में सिर्फ यही बताया गया है कि आर्य पुत्र अपने विचारों में खोए रहते हैं, अपने विचारों में खोए रहते हैं, परेशान रहते हैं और हर वक्त यही सोचते रहते हैं कि जीवन धर्म है, मृत्यु भी धर्म है, जीवन है इसलिए मृत्यु भी है, यही बातें सोचते रहते हैं। एक्चुअली हुआ क्या था, इस दृश्य को पढ़ने से पहले मैं ये बता दूं आपको कि भगवान बुद्ध का जो जीवन था ना, उनके प्रेरणादायक जो जीवन दर्शन का प्रभाव है वो पूरे जनजीवन पे कैसे ऐसे छा गया। चार घटनाएं उनके जीवन में ऐसी हुई थी स्टूडेंट्स। ये जो चार दृश्य दिए गए हैं ना, ये आपके पाठ में दिए, लेकिन और बुक्स पढ़ेंगे तो हमें ये चार दृश्य क्लियर होंगे। यहाँ पर कुछ अनक्लियर सा छोड़ दिया गया है। जो पहला दृश्य है उसमें क्या बताया गया है कि उन्होंने राजमार्ग में चलने की तैयारी कर ली थी, लेकिन क्या हुआ था कि वसंत ऋतु में एक दिन Siddharth बगीचे की सैर पे निकले। सड़क पे उन्हें एक बूढ़ा आदमी दिखाई दिया। उसके दांत टूटे हुए थे, बाल पक गए थे, शरीर टेढ़ा मेढ़ा हो गया था, हाथ में लाठी पकड़े धीरे धीरे कांपता हुआ वो सड़क पे चल रहा था। दूसरी घटना इन्होंने क्या देखी अपनी लाइफ में, अपनी जिंदगी में, कि दूसरी बार Siddharth कुमार जब बगीचे की सैर पे निकले तो उनकी आंखों के आगे एक रोगी आ गया। उसकी सांसें तेजी से चल रही थी, कंधे ढीले पड़ गए थे, बाहें सूख गई थी, पेट फूल गया था, चेहरा पीला पड़ गया था और दूसरे के सहारे वो बड़ी मुश्किल से चल पा रहा था। तीसरी घटना क्या हुई कि तीसरी बार Siddharth को एक अर्थी मिली। चार आदमी उसे उठाकर लिए जा रहे थे। पीछे पीछे बहुत से लोग थे, कोई रो रहा था, कोई छाती पीट रहा था, कोई अपने बाल नोच रहा था। इन दृश्यों ने Siddharth को बड़ा विचलित किया, बड़ा परेशान किया, सोचते रहते थे। चौथा घटना क्या हुई, चौथी घटना हुई कि चौथी बार Siddharth बगीचे की सैर को निकला तो उन्हें एक सन्यासी दिखाई पड़ा। संसार की सारी भावनाओं, संसार की सारी कामनाओं से मुक्त प्रसन्नचित्त सन्यासी ने Siddharth को आकृष्ट किया, अपनी तरफ खींचा। उन्होंने सोचा, धिक्कार है जवानी को जो जीवन को सोख लेती है, धिक्कार है स्वास्थ्य को जो शरीर को नष्ट कर देता है, धिक्कार है जीवन को जो इतनी जल्दी अपना अध्याय पूरा कर देता है। फिर उन्होंने क्या कहा कि क्या बुढ़ापा, बीमारी और मौत सदा इसी तरह रहेगी सुंदर सी। उन्हें प्रसन्नचित्त सन्यासी ने आकृष्ट कर लिया अपनी ओर और वो संसार के मोह बंधन से मुक्त होकर त्याग के रास्ते पर निकल गए, और जिसमें मदद की उनके छंदक ने, और घोर तपस्या करके बुद्धत्व को प्राप्त किया। और ऐसा नहीं है कि इसके बारे में नॉलेज नहीं थी इसको यशोधरा को। यशोधरा को पता था कि उनके पति या फिर उनके माँ बाप को भी पता था। बचपन में वो चिंतित रहते थे उनके माँ बाप, क्योंकि किसी ने बोल दिया था कि आपका बेटा जो है वो क्या करेगा, आपका बेटा अपनी जिंदगी में कुछ अलग करके दिखाएगा पूरे संसार को।
तो सबको इस बात की पता थी, क्योंकि संसार जो Siddharth थे वो बचपन से दूसरों का दुख नहीं देख पाते थे। कहा जाता है कि घुड़दौड़ में जब घोड़े दौड़ते थे ना तो उनके मुंह से झाग निकलने लगता था, तो Siddharth उन्हें थका हुआ जानकर वहीं रोक देते थे और बाजी जीत भी रहे होते थे तो भी हार जाते थे। खेल में भी Siddharth को खुद हार जाना पसंद था, क्योंकि किसी को हराना और किसी का दुखी होना उनसे देखा ही नहीं जाता था। और शाक्य वंश में जन्मे Siddharth का विवाह जो हुआ था वो सोलह वर्ष की उम्र में शाक्य की बेटी यशोधरा के साथ हुआ। शाक्य दंडपानी थे, जिनकी बेटी यशोधरा के साथ इनका विवाह हुआ था। शादी के बाद राजा शुद्धोधन ने Siddharth के लिए तीन ऋतुओं के लायक तीन सुंदर महल बनवा दिए थे। शादी के बाद सुनिए ध्यान से, राजा शुद्धोधन थे जिन्होंने Siddharth के लिए तीन महल बनाए थे और अलग अलग ऋतुओं के लायक, ग्रीष्म ऋतु का, शरद ऋतु का, ऐसे करके। यहाँ Siddharth के लिए कई तरह की सुविधाएं मौजूद थी, पर ये सब चीजें Siddharth को संसार से बांध कर नहीं रख सकी। Siddharth और यशोधरा का एक बेटा हुआ और बेटे के जन्म की खबर सुनने के बाद Siddharth के मुंह से अचानक निकल पड़ा राहु, यानी बंधन। उन्होंने बेटे का नाम राहुल रखा, तो इनके बेटे का नाम था राहुल। इसके बाद उन्हें लगा कि संसारिक बंधन उन्हें परेशान करें और वो इसमें बंध जाएं। इससे पहले उन्होंने घर छोड़ने का फैसला किया और एक दिन बिना बताए घर से निकल गए। आगे चलकर यशोधरा और राहुल दोनों ने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया और भिक्षु हो गए। बताइए, मतलब यशोदा सॉरी यशोधरा जो थी, हालांकि किसी भी प्रकार से बुद्ध की किसी भी आध्यात्मिक प्रवृत्ति से ऐतराज नहीं रखती थी, लेकिन शुरुआत में जब राजकुमार Siddharth परिवार त्याग कर ज्ञान प्राप्ति के लिए छह सालों तक कठिन तपस्या में लीन थे, तो भी यशोधरा ने पत्नी का धर्म निर्वाह करते हुए त्यागे जाने के बावजूद इनके समान त्यागी जीवन जीने का फैसला किया। वो तो उनको बिना बताए चले गए, लेकिन समाचार सुनते ही उन्होंने खुद भी त्यागी जीवन जीना शुरू कर दिया था। कैसे? उन्होंने महल त्याग दिया, सुंदर वस्त्र त्याग दिए, गहने त्याग दिए और एक कुटिया में साध्वी का जीवन व्यतीत करने लगी थी। करता है कोई आजकल, जिसको भी पैसा मिलता है वो तो पैसे के पीछे भागता है, तो कोई भी आजकल ऐसा नहीं चाहता। और बौद्ध धर्म के प्रवर्तक जो थे वो मोह माया से दूर, सुख ऐश्वर्य से दूर, सृष्टि के विषय में सिर्फ ये जानने के लिए अपना घर बार छोड़ के चले गए कि जन्म क्या है, रोग क्या है, वृद्धावस्था क्या है और मृत्यु से कैसे निर्वृत्ति पाई जा सकती है, मुक्ति पाई जा सकती है। क्या Siddharth को गृह त्याग करना चाहिए था? ये पढ़ेंगे हम। जीवन भर व्यक्ति सुख संपत्ति ऐश्वर्य के पीछे भागता है, लेकिन अंत में सब यहीं रह जाता है। पात्र मैंने आपको बता दिए हैं, पाठ शुरू करते हैं। प्रथम दृश्य, युवराज Siddharth राजमंदिर के अपने प्रकोष्ठ में, यानी कि अपने कक्ष में किसी चिंता में डूबे हुए खिड़की से दूर देख रहे हैं। बाहर बसंती हवा बह रही है। युवराज बहुत सुंदर युवक हैं। शाम का टाइम है, तभी उनकी पत्नी यशोधरा कमरे में एंटर करती है, कक्ष में एंटर करती है। यशोधरा क्या कहती है कि आर्यपुत्र आप तैयार हो गए? Siddharth चौंकते हुए, क्या, किस विचार में थे? आपको स्मरण नहीं कि वाटिका की बात थी? Siddharth, हाँ, वसंत उत्सव का आयोजन जो किया गया है, चलिए।
Siddharth क्या कह रहा है? यशोधरा मैं नहीं चल पाऊंगा। यशोधरा क्या आर्यपुत्र अस्वस्थ है? Siddharth के निकट खड़ी हो जाती है जाके। Siddharth, अस्वस्थ हूं देवी, लेकिन मैं किसी रोग के कारण अस्वस्थ नहीं हूं, बल्कि चुप हो गए। यशोधरा, फिर वही महाराज, आप विचारों को नहीं छोड़ सकते। नहीं यशोधरा, पहले मैं विचारों को घेरा करता था, यानी कि पहले थॉट्स मेरे को घेर लेते थे, लेकिन अब थॉट्स, पहले मैं थॉट्स को घेर लेता था, लेकिन अब थॉट्स जो हैं वो मुझे घेर लेते हैं। जानती हो, अभी उत्सव में चलने की तैयारी कर रहा था, तभी राजमार्ग से किसी की अर्थी गई, जो कहानी मैंने आपको पहले सुना दी कि विचलित कैसे हुए थे ये। कहते जीवन देने वाली वसंत में, वसंत ऋतु कैसी मानी जाती है, जहाँ पे पत्ते खिल जाते हैं और सुंदर सुंदर फूल आ जाते हैं, मतलब हर एक प्राणी में एक नया जीवन फूक देती है वसंत ऋतु। लेकिन जीवनदायी वसंत में उन्होंने राजमार्ग से किसी की अर्थी जाती हुई देख ली, तो कह रहे हैं कि जीवनदायी वसंत, जीवन देने वाली वसंत ऋतु में भी एक व्यक्ति मर गया, क्या मृत्यु से मुक्ति नहीं मिल सकती यशोधरा? सोचते रहते थे। तो यशोधरा बोली, महाराज जैसे जीवन धर्म है वैसे मृत्यु भी धर्म है, जीवन है इसलिए मृत्यु भी है। तो Siddharth बोले, यूं कहो कि शरीर है इसलिए रोग है, बुढ़ापा है, मृत्यु है, यानी कि शरीर होगा, शरीर को रोग लगेंगे, रोग लगेंगे, बुढ़ापा आ जाएगा, बुढ़ापा आ जाएगा तो मृत्यु तो अपने आप हो जाएगी, तो जीवन भर दुखी दुख झेलने हैं इस शरीर के कारण। तो यशोधरा कह रही है ये मुझे स्वीकार नहीं है आपकी बात। तो एक दिन इस तन और जीवन को रोक के कीटाणु, मृत्यु की लपटें निरर्थक ही समाप्त कर देंगी। नहीं यशोधरा, सो नहीं होने का, मनुष्य कठपुतली नहीं, इस क्रम नियम से परे क्या है। तो वो सोचते कि मनुष्य कोई कठपुतली थोड़ी है, जो रोग आएगा उसको लपेट लेगा, मृत्यु आएगी उसको लपेट लेगी और खत्म कर देगी। इसी का उपाय खोजने के लिए निकले हैं वो। फिर यशोधरा कहती है प्रभु इतना अधिक नहीं सोचना चाहिए। Siddharth कह रहे क्यों? क्योंकि सोचने से सृष्टि के विषय में नियमों के बारे में पता चलता है यशोधरा। क्रम के संबंध में, यानी कि जो भी सीक्वेंस चल रहा है जीवन का, उसके बारे में जिज्ञासा पैदा होती है, कोई इच्छुक होते हैं हम कुछ जानने के, और वो जिज्ञासा हमारे मन में निर्णय उत्पन्न करती है, हम कुछ डिसाइड कर सकते हैं। तो यशोधरा कहती है कैसा निर्णय आर्यपुत्र? Siddharth हंसते हुए, अभी निर्णय का समय नहीं आया देवी कि मैं कोई डिसीजन लूं, चिंता ना करो, चलो आज वसंत उत्सव है, क्षण को सत्य सिद्ध करना चाहिए, सब कुछ कर्तव्य है यहाँ यशोधरा। तो बता रहे हैं कि ये सब कुछ हमारा कर्तव्य है जो हमें करना है, लेकिन एक्चुअल में उनकी लाइफ में निर्णय क्या था, जो निर्णय वो करने जा रहे थे उसके बारे में वो बता रहे थे यशोधरा को, अभी चिंता मत करो मैं तुम्हें बता दूंगा। पटक्षेप यानी कि पर्दा गिरता है। द्वितीय दृश्य आ जाए। चलिए दूसरे दृश्य में चलते हैं। कुछ समय बाद सवेरे की बेला है, यानी कि सवेरे का टाइम हो गया, तड़के का टाइम हो गया, मंगल वाद्य बज रहे हैं, यानी कि मंगल गीत गाने वाले बाजे जो हैं वो बज रहे हैं। स्त्रियां मंगलाचरण गा रही हैं, यानी कि मंगल गीत गा रही हैं। युवराज Siddharth अन्य मनस्क से कक्ष से टहल रहे हैं। अन्य मनस्क क्या होता है कि ध्यान कहीं और है उनका।
युवराज की माता महामाया प्रवेश करती है, मंत्रीवर आते हैं। महामाया क्या कहती हैं अब? शाक्य वंश में नया कुलदीपक जन्मा है Siddharth, यानी कि Siddharth के घर बेटा हुआ है। मंत्रीवर कहते हैं, कपिल वस्तु का भावी सम्राट होने वाला सम्राट, बधाई स्वीकारें युवराज। मंत्रीवर प्रणाम में झुकते हैं, Siddharth उन्हें देखते हैं और फिर खिड़की के पास खड़े खड़े कहीं खो जाते हैं, फिर से कुछ सोचने लगते हैं। महामाया, बेटा किस चिंता में डूब गए? ये सोचना तो और दिन कर लोगे, आज के इस शुभ दिन तो रहने दो। चलो महाराज, राज पंडित आदि शांति पूजन के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो सबका प्रस्थान होता है धीरे धीरे, अकेले Siddharth रह जाते हैं कक्ष में। Siddharth, स्वागत एक नया कुलदीपक, स्वागत एक नया कुलदीपक, कपिल वस्तु का भावी सम्राट, किंचित उपेक्षा की हंसी के साथ, मतलब कुछ हंसते हैं और फिर बोलते हैं एक नया जन्म जो कि रोगग्रस्त होगा, यानी कि इसको भी रोग लगेगा, ये भी बूढ़ा होगा, फिर एक दिन मृत्यु। तो इस जन्म, रोग, वृद्धावस्था, मृत्यु के क्रम में फंसे रहने को जीवन कहते हैं। आज जन्म की प्रसन्नता, आज तो बच्चा पैदा हुआ है उसकी प्रसन्नता है, कल यही संबंधी उसके चले जाने पे उसे बहा देंगे। सारे संबंध तो इस शरीर के हैं, इस देह के हैं, इस आत्मा के हैं। देह तो मरने वाली है, उससे प्रेम कैसा, उससे मोह कैसा, तो उसके लिए खुशी क्यों जताऊं? ना कोई पुत्र है, ना पिता है, ना पति है, ना पत्नी, सब विपिन देह है जो अपना भोग भोगती है, यानी कि अपने जीवन को भोगने के लिए आए हैं, इससे छुटकारा पाए बिना तो जीवन ही व्यर्थ है, सब व्यर्थ है। तो अभी महाराज शुद्धोधन पधारते हैं। Siddharth पिता को देख चौंकते हुए प्रणाम करते हुए, प्रणाम स्वीकार करें। शुद्धोधन, आयुष्मान भव। चलो Siddharth, आज का सा मंगल दिन नित नहीं आता, इतना शुभ दिन है, तुम ऐसी बातें कर रहे हो, ये रोई रोई टाइम थोड़ी आना है। शुद्धोधन पिता समझा रहे हैं। Siddharth कह रहा है, महाराज मुझे तो चारों ओर अंधेरा ही अंधेरा दिखता है। शुद्धोधन, अधिक विचार करने से Siddharth मन में केवल प्रश्न ही गिरते हैं। Siddharth, किंतु महाराज जब अंग शिथिल हो जाएंगे, यानी कि जब आपके शरीर के पार्ट्स जो हैं, यानी कि बॉडी पार्ट्स जो हैं वो कमजोर हो जाएंगे, तब इन प्रश्नों से युद्ध करने की शक्ति ही कहाँ रहेगी, यानी कि तब दिमाग थोड़ी सोच पाएगा महाराज। तो शुद्धोधन कहते हैं, युवराज तुम क्या कहना चाहते हो? Siddharth, कुछ नहीं महाराज। तो सबको इनकम्प्लीट से सेंटेंस कह देते थे, तो सबको डाउट हो जाता था। देखता हूँ इस पुत्र जन्म के कारण मैं पितृ ऋण से मुक्त हुआ, शेष दो ऋणों से मुक्त होना ही पड़ेगा। सहसा भाव बदलकर अचानक अपने चेहरे का हाव भाव बदल लेते हैं। चलिए महाराज, पाठ पूजन की प्रतीक्षा हो रही होगी। दोनों का प्रस्थान होता है, पर्दा फिर से गिर जाता है। तृतीय दृश्य की तरफ बढ़ते हैं। यशोधरा कक्ष में अपने पुत्र राहुल के साथ लेटी हुई है। कक्ष में एक सोने का दीपक, यानी कि स्वर्ण दीप, सोने के समान दीप जल रहा है। कमरे का दरवाजा हल्के से खुलता है। यशोधरा चौंकते हुए, कौन? Siddharth, क्या चौंक गई यशोधरा? उठने की चेष्टा के साथ, यानी कि वो थोड़ा उठने की कोशिश करती है। प्रणाम आर्य पुत्र, अभी सोए नहीं? Siddharth, नहीं तो।
आज तक सोया ही तो था, अब तो जागने की बेला आ गई है यशोधरा। तो अब वो कह रहे हैं कि अभी तक तो मैं सोया ही था, लेकिन अब जागने का समय आ गया। और जब एक बार इंसान जाग जाता है उसके बाद नींद कहाँ आती है, यानी कि अब तो उनके दिमाग में विचारों ने घेर लिया उसको कि किसी तरह भी इसका उपाय खोजिए, वृद्धावस्था का, जन्म का, मृत्यु का। तो अब तो वो उठ गया, अब नहीं सोया जा सकता यशोधरा। लेकिन वो उसको नहीं कह रहे, अपने मन ही मन सोच रहे हैं। यशोधरा बात नहीं समझी, क्या बिनसार हो गई? बिनसार मतलब सुबह हो गई क्या? Siddharth, शायद हो जाए। हाँ, तुम क्यों नहीं सोई? यशोधरा, राहुल अभी अभी तो सोया है। Siddharth, तो तुम भी सो जाओ यशोधरा, मैं चलूं। यशोधरा बैठिए। Siddharth, जगने के बाद बैठा नहीं जाता यशोधरा, बल्कि चला जाता। यानी कि अब तो मैं जग गया हूं और जगने के बाद तो मैं कोई निर्णय लूंगा, कोई काम करूंगा, बैठूंगा थोड़ी, अब तो चला जाएगा। यशोधरा, ये आज आप कैसी बातें कर रहे हैं, कुछ शंकाओं से मेरा मन घबरा रहा है। यानी कि आज तो मैं बड़ी चिंतित हो रही हूँ, परेशान हो रही हूँ, आपके मन में कैसी बातें आ गई हैं आज। Siddharth, ये तुम्हारा मोह है। अच्छा तो जाऊं ना? यशोधरा, जैसी आर्यपुत्र की इच्छा। सो जाती है। स्वतः, मैं तो जागना चाहता हूँ। तो अपने आप से कहते हैं मैं तो जागना चाहता हूँ और तुम सोना चाहती हो यशोधरा। अच्छा यही सही, अकेले तुम्ही को नहीं बल्कि शेष को भी जगा सकूं, इस रहस्य की प्राप्ति के लिए जाता हूँ विदा। तो अब वो विदा ले गए। Siddharth जाते हैं, पटाक्षेप पर्दा गिरता है। चतुर्थ दृश्य, चौथा दृश्य आया है, भोर बेला, सुबह तड़के का समय है, सूर्योदय हो रहा है। नदी तट पे Siddharth अपने विश्वस्त यानी कि अपने बहुत ही विश्वास लायक सेवक छंदक के साथ खड़े हैं। Siddharth, छंदक, ये नदी ही कपिल वस्तु राज्य की सीमा है ना, तो यहाँ पर ही निपात वाक्य है। ये नदी ही, ही क्या है, निपात है, यानी कि जिस भी वर्ड पर स्ट्रेस पड़े वो निपात होता है। और निपात वाक्य आपको पता ही होंगे, और नहीं भी पता तो आप क्रिया विशेषण का चैप्टर है मेरा अव्यय अविकारी शब्द, मेरी वीडियो डली हुई है मेरे चैनल पर, उसे जरूर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा निपात वाक्य क्या होते हैं। छंदक, हाँ प्रभु। Siddharth, मैं तो इस भूमि पर युवराज नहीं हूं ना। छंदक, छंदक, यदि ये भूमि आपको युवराज ना माने तो मेरी कृपान, यानी कि वो कह रहा है कि मेरी तलवार निकल आएगी अगर ये भूमि आपको युवराज ना माने। Siddharth हंसते हुए, छंदक, इस मातृभूमि के लिए ना कोई सम्राट है ना सेवक। अच्छा थोड़ा विश्राम करें। अब Siddharth अपने जो सेवक है छंदक को कह रहा है कि ये जो मातृभूमि है इसके लिए कोई सम्राट नहीं है, कोई राजा नहीं है, कोई सेवक नहीं है, थोड़ा विश्राम करते हैं। तो छंदक कह रहा है प्रभु हम कपिल वस्तु से बीस योजन दूर हैं। बीस नहीं, एक्चुअली ये तीस होना चाहिए था क्योंकि वो तीस योजन दूर थे। लौटने में देर हो जाएगी, इस बेला तक तो आप रोज लौट आते थे, यानी कि इस टाइम तक तो रोज ही आप महल लौट आते थे, और जैसे जैसे देर होगी वैसे वैसे महाराज को चिंता होगी। Siddharth कह रहा तो छंदक सुनो, मैं अब लौटूंगा नहीं। अब कह दी उन्होंने अपने दिल की बात अपने सेवक को। छंदक कह रहा क्या महाराज, क्या आप बोला कुछ नहीं। Siddharth, हाँ छंदक, इस देश के जन्म, रोग, वृद्धावस्था और मृत्यु से निर्वृत्ति का उपाय खोजने के लिए मैं अब लौटूंगा नहीं। यानी कि अब वो इस देश में जो भी आज तक विचार थे उनके जन्म को लेकर, रोग को लेकर, वृद्धावस्था को लेकर, तो वो अब इससे उपाय खोजने के लिए कह रहे हैं अब मैं लौटूंगा नहीं। ये सब आप कह रहे हैं स्वामी।
Siddharth, मैं इस चक्र को, गति को नहीं स्वीकारता, इन नियमों से मुक्ति चाहता हूं और इसलिए छंदक तुम लौट जाओगे। छंदक Siddharth के चरणों में गिरकर रोते हुए, पर प्रभु आपके बिन महाराज, राजमाता। Siddharth कह रहा है मैं आज से तुम्हारा प्रभु नहीं, मेरा किसी से कोई संबंध नहीं, मैं तो बस पथ का एक भिखारी हूं छंदक। Siddharth अपने एक एक वस्त्र उतारकर छंदक को देते हैं। छंदक रोता है। देखते देखते Siddharth के तन पर, शरीर पर राज परिवार का एक भी वस्त्र नहीं बचा। Siddharth कह रहा है मैं भिक्षुक हूं, तुम्ही से पहले भिक्षा मांगता हूं। छंदक यानी कि सेवक उनका कह रहा है Siddharth के चरणों में फूट फूट के रो रहा है, ये क्या कह रहे हैं महाराज। Siddharth, मुझे महाराज ना कहो छंदक, Siddharth कहो, बोलो मुझे भीख दोगे? छंदक कह रहा है सेवक को आज्ञा करें देव। Siddharth, छंदक मनुष्यों की भाषा बोलो, यदि तुम मुझे भीख नहीं दोगे तो तुम्हारे राजा का ये अंतिम वस्त्र भी फेंक कर मुझे दिगंबर जाना होगा यहाँ से, यानी कि मुझे नंगा ही जाना होगा यहाँ से। दिगंबर मतलब नग्न। छंदक डर जाता है, आज्ञा करें। Siddharth, अपना ये सादा उपवस्त्र मुझे दे दो, यानी कि छंदक के कपड़े मांग रहे हैं। छंदक अपना उपवस्त्र दे देता है और नदी से जल लाकर मेरे जे मेरे ये राशि केश काट दो, यानी कि ये जो मेरे बाल हैं वो काट दो। छंदक कह रहा है प्रभु ये नहीं होने का कभी। Siddharth कह रहा है जैसी तुम्हारी इच्छा छंदक, किंतु तुम्हारे अस्वीकार करने के बाद तुम नहीं करोगे तब भी मैं केश तो कट, कटेंगे ही तब भी, तो अच्छा है कि तुम ही काट दो। तो छंदक रोते हुए जल लेने जाता है, लौटता है और देखते देखते Siddharth के केश कटकर धरती पे गिर जाते हैं। Siddharth अत्यंत प्रसन्न होकर, जाओ छंदक, तुम्हारा कल्याण हो, तुम वास्तव में मेरे विश्वास पात्र रहे। परिवार को सांत्वना देना और कहना कि यदि Siddharth अपने पथ में सिद्ध हुआ तो कभी लौटेगा। अब जाओ। छंदक, प्रभु लौट चलिए, प्रभु लौट चलिए। तो वो कह रहा है प्रभु लौट चलिए, यानी कि अब चलिए महल वापस चलते हैं। प्रभु Siddharth, जाओ छंदक, देर ना करो, अब जाओ। Siddharth एक बार अपने घोड़े को प्यार करते हैं। देखते देखते छंदक रोते हुए दोनों घोड़ों को लेकर नदी पार करके अदृश्य होता है। स्वतः अपने आप Siddharth उठो और आगे बढ़ो। अब Siddharth अपने आप से कह रहे हैं Siddharth उठो और आगे बढ़ो, चारों दिशाएं तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही हैं, तुम्हारा इंतजार कर रही हैं, चलो और निर्वाण का पथ, मुक्ति का पथ जब तक ना मिले चलते चलो, चलते चलो। यानी कि उनतीस वर्ष की अवस्था में सांसारिक समस्याओं से व्यथित होकर Siddharth ने गृह त्याग कर दिया। ये आपको पता होना चाहिए कितनी अवस्था में, कितने वर्ष में, तो उनतीस वर्ष की अवस्था में उन्होंने गृह त्याग कर दिया था। इसी त्याग को बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है, आपको पता होना चाहिए। वैसे तो एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मैंने लिख के दे दिया है महाभिनिष्क्रमण किसे कहा जाता है, क्या है। तो ये थी हमारी स्टोरी महात्मा बुद्ध के ऊपर। महात्मा बुद्ध का जीवन परिचय जाना हमने, उनके विवाह के बारे में जाना, उनकी पत्नी के बारे में जाना, उनके वैभव त्याग के बारे में जाना।
और किस तरह उनकी राजमाता जो थी वो परेशान हो गई थी उनसे कि बेटा ऐसी बातें क्यों कर रहा है ऐसे मंगल दिवस पर, उनके बारे में जाना। तो ये था हमारा पाठ। और हाँ, इनके विश्वस्त अश्वरक्षक कौन, छंदक के बारे में जाना। जी हाँ, उन पर पूरा दृढ़ विश्वास था और महात्मा बुद्ध का यही संक्षिप्त परिचय था। उनका जन्म बता दिया, उनकी कब हुआ, कहाँ हुआ, फिर से सुन लीजिए। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व वैशाख पूर्णिमा के दिन कपिल वस्तु राज्य के लुम्बिनी गांव में हुआ। उनके माता पिता कौन थे, महाबिन बुद्ध ने महाभिनिष्क्रमण क्यों और कब किया, वो भी बता दिया। बस यही पाठ था हमारा छोटा सा। आप ये भी लिख सकते हैं जो छंदक था वो Siddharth का विश्वस्त सेवक था, जब उसकी दो विशेषताएं लिखने को गई हैं तो छंदक के चरित्र की दो विशेषताएं थी, वो स्वामी भक्त था। ये जानते हुए भी कि Siddharth अब वापस नहीं लौटेंगे, फिर भी वो अपनी स्वामी भक्ति निभाने के लिए उनकी बात मान लेता है। और स्वामी भक्तों के साथ साथ वो आज्ञाकारी बहुत था, राय भक्त था, भावुक था। Siddharth के ये कहने पे कि छंदक अब मैं भिक्षुक हूँ, तुम्ही से पहली भिक्षा मांगता हूँ, वो फूट फूट के रोने लगता है। तो ये हमने करेक्टरिस्टिक्स भी जान ली। वैसे तो हर एक की पात्र की दो दो विशेषताएं मैंने आपको बता दी हैं, लेकिन फिर भी आपको अपने पाठ पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग आप विशेषताओं के बारे में कुछ और लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं। Siddharth की दो विशेषताएं मैंने आपको बताई, महान समाज सुधारक हैं और वो ज्ञानी हैं, लेकिन आप चाहें तो आप Siddharth के बारे में कुछ और भी लिख सकते हैं। आपने तो इतनी बड़ी स्टोरी पढ़ी है Siddharth के बारे में, Siddharth गंभीर स्वभाव के थे, तो आप वो भी लिख सकते हैं। ठीक है, बस बाकी यशोधरा की करेक्टरिस्टिक बता दी, महामाया की बता दी, शुद्धोधन की बता दी। फिर मैंने आपको भाषा कौशल है वो भी पूरा सॉल्व करके दे दिया है, और आपकी बुक में निम्न पंक्तियों में किसने किससे कहा वो भी आपको लिख कर दे दिया है, और वर्कशीट भी प्रोवाइड कर दी है जिसके आंसर्स भी मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं वर्कशीट के। तो स्टूडेंट्स, पूरा का पूरा महात्मा बुद्ध के ऊपर आधारित ये जो पाठ था Siddharth ka Grah Tyag आपको प्रोवाइड कर दिया है। अच्छे से पढ़िए, अच्छे से समझिए, लाइक कीजिए वीडियो को, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, मेरे वीडियो को सब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए जल्द ही मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ। Till then, goodbye students, take care.